आज हम बनाएंगे bhindi masala बिना दही डाले और बिल्कुल ढाबा स्टाइल। फ्रेंड्स, मैं हूं ममता और आप सभी लोगों को स्वागत कर रही हूं i Smart Rasoi में। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और bhindi masala बनाने की प्रोसेस पसंद आए तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं बिना दही वाले bhindi masala. इसे बनाने के लिए ये मैं ली हूँ bhindi, इसे मैं धोकर ली हूँ। इस ऊपर और नीचे के पार्ट को काट लें और बीच में इस तरह से चीरा लगा लें। इस तरह से चीरा लगा लेने से ये बढ़िया से भीतर तक कुक होगी और भीतर कीड़ा रहने से पता चल जाएगी। ये सारे हमने काट लिए। अब इस पर डालते हैं थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी नमक। अब इसे मिला लें। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ी सी करीब एक चम्मच पानी इसमें डालें तो ये नमक और हल्दी अच्छी तरह से कोट हो जाएगी। ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि नमक पानी छोड़ेगी। अब इसे अलग रख देते हैं। सब्जी बनाने से पहले मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। ये कटोरी में थोड़ी सी पानी ली हूँ। इसमें लेते हैं दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, ये एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये रही एक चम्मच बेसन। इन सबको मिला लेते हैं। ढाबा वाले जब bhindi masala बनाते हैं तो इस तरह से थोड़ी सी बेसन ऐड करते हैं। इस ट्रिक को वो फॉलो करते हैं, इसलिए उनकी ग्रेवी थिक होती है और उनकी सब्जी की टेस्ट भी यूनिक होती है। वही हम घर में जब bhindi masala बनाते हैं तो सभी तरह की मसाला डालने पर भी हमारी ग्रेवी पतली रह जाती है और ढाबा वाली टेस्ट भी नहीं आती है। और ये रही हल्दी। इन सबको मिला लेते हैं। इसे अलग रख देते हैं और एक कटोरी लेते हैं। इसमें लेते हैं ये सात आठ कली लहसुन की, ये एक छोटी टुकड़ी अदरक की। अदरक हम एकदम थोड़ी सी ले रहे हैं। ये रही एक मीडियम साइज के टमाटर, इसे काट लेते हैं। अब इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे। ये हमने इसे ग्राइंड कर लिया। अब चलिए bhindi masala तैयार करते हैं। कढ़ाई को गरम करें। इसमें लेते हैं तेल। मैं इसे सरसों तेल में बना रही हूँ, इससे इसकी स्वाद बहुत अच्छी आती है। आपको जो कुकिंग ऑयल में बनाना पसंद हो उसी में बनाएं। अब इसमें सारे bhindi ले लेते हैं। अब इसे हम सालो फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम में धीरे धीरे हम इसे भूनेंगे।
हम पूरी बढ़िया से सारे भिंडी को भूनेंगे। इसे लो फ्लेम पर ही भूनें। इस तरह से भूनेंगे तो ये भीतर तक अच्छी तरह से कुक होगी, नहीं तो भिंडी जल्दी से ऊपर सिक जाएगी और अंदर कच्ची रह जाएगी, जिससे सब्जी में बढ़िया स्वाद नहीं आएगी। ये भून गई। अब इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी तेल में ग्रेवी तैयार करेंगे। इसमें डाल रही हूँ करीब एक छोटे चम्मच मेथी दाने। अब इसमें लेते हैं दो मीडियम साइज के चॉप्ड प्याज। प्याज को पूरी बढ़िया से गोल्डन ब्राउन भूनेंगे। प्याज लाल होकर के भून गई। अब इसमें ये जो मसालों को हमने तैयार करके रखा था डाल देते हैं। और ये रही टमाटर, लहसुन और अदरक की पेस्ट। इन सबको हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्ची। अब मसाला बढ़िया भुन गई है और मसालों में से तेल भी अलग हो गई है। अब हम फ्राई किए हुए भिंडी को ले लेते हैं। इसे थोड़ा चला लेते हैं। ये रही थोड़ी सी नमक। पहले भिंडी में हमने नमक डाला था, उसी हिसाब से थोड़ी सी नमक डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ी सी पानी डालते हैं। अच्छी तरह मिला लेते हैं। और करीब आधी कप पानी डाल रही हूँ। अब इसे करीब एक से दो मिनट पकाना है। इसे उबलते हुए दो मिनट हो गई। ग्रेवी को हल्की पतली रखें, क्योंकि एक से दो मिनट में ही ये ठीक हो जाएगी। गैस को बंद कर देते हैं। हमेशा dahi wali bhindi खाने को मन नहीं करता है और घर में भिंडी मसाला बनाने से अक्सर उसकी ग्रेवी पतली रह जाती है। ढाबा वाली थिकनेस और टेस्ट भी नहीं आती है। तो इस तरह से ट्राई करके देखें। I am sure आप, आप दो की जगह चार रोटी खाएंगे। इसे गरम-गरम परोसें। फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें और कैसी बनी, घर में पसंद आई कि नहीं, ज़रूर कमेंट में लिखें। Thank you, bye bye. मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। Stay safe, stay blessed and stay healthy.